TeamIndia के zimbabwe दौरे में शामिल हुआ WorldChampion Sanju Samson, Dhruv Jurel को किया जा सकता है ड्रॉप। भारतीय क्रिकेट टीम इस वक्त zimbabwe दौरे पर है, जहां दोनों टीमों के बीच 5 मैचों की t20 series खेली जा रही है। सीरीज के पहले 2 मुकाबलों के बाद दोनों टीमें 1-1 की बराबरी पर हैं। इस दौरे के लिए भारतीय टीम ने युवा खिलाड़ियों को मौका दिया है और उनकी कप्तानी कर रहे हैं शुभमन गिल। सीरीज का पहला मैच हारने के बाद TeamIndia ने दूसरे मैच में शानदार वापसी करते हुए zimbabwe को 100 रनों से हराया। युवा टीम के लिए यह सीरीज चुनौतियों से भरी है, लेकिन उनकी प्रदर्शन क्षमता ने सभी को प्रभावित किया है। इसी बीच TeamIndia को एक बड़ा समर्थन मिला है, जब WorldChampion खिलाड़ी संजू सैमसन ने टीम को zimbabwe में ज्वाइन किया। संजू सैमसन जो t20 world cup 2024 का हिस्सा थे, लेकिन उन्हें एक भी मैच खेलने का मौका नहीं मिला था। अब zimbabwe के खिलाफ तीसरे t20 में खेलने की संभावना है। वर्ल्ड कप के बाद संजू को सीधे zimbabwe के दौरे पर जाना था, लेकिन TeamIndia की बार-बार डॉस से वापसी में देरी होने के कारण वह पहले 2 मैचों में हिस्सा नहीं ले सके। ध्रुव जुरैल, जिन्होंने सीरीज के पहले 2 मैचों में TeamIndia को विकेट कीपिंग की थी, उन्हें संजू सैमसन की वापसी के चलते तीसरे मुकाबले से ड्रॉप किया जा सकता है। जुरैल का प्रदर्शन पहले 2 मैचों में औसत रहा है, जिससे टीम मैनेजमेंट अब संजू सैमसन को मौका देने पर विचार कर रही है। भारतीय क्रिकेट टीम ने हाल ही में t20 world cup 2024 का खिताब अपने नाम किया था, जिससे टीम का आत्मविश्वास काफी बढ़ा है। इस सीरीज में संजू सैमसन की वापसी से टीम की मजबूती और बढ़ेगी और युवा खिलाड़ियों को उनसे सीखने का मौका मिलेगा। TeamIndia की फैंस को उम्मीद है कि संजू सैमसन की वापसी से टीम की प्रदर्शन क्षमता में और सुधार होगा और TeamIndia इस सीरीज में विजय रहेगी। अब सभी की निगाहें तीसरे t20 मुकाबले पर हैं, जहां संजू सैमसन के प्रदर्शन का इंतजार किया जा रहा है।